जे येशू आज वर्ष का सोलवा रविवार है और मैं आपको एक सच्ची घटना बताना चाहता हूँ तीन सिस्टर लोग चर्च में सफाई कर रहे थी और वो आपस में चर्चा कर रहे थी और उनकी चर्चा का विशे था ईश्वर की सेवा कैसे करे पहली सिस्टर ने कहा कि मैं एक मुम्बत्ती बनकर ईश्वर की सेवा करना चाहते हूँ दूसरी सिस्टर ने कहा कि मैं वेदी पर जो फूल है वो फूल बनकर प्रभू की सेवा करना चाहते हूँ और जो तिसरी सिस्टर थी वो तिसरी सिस्टर ने कहा कि मैं ये जो वेदी पर सपेत कपड़ा है वो कपड़ा बनकर प्रभू की सेवा करना चाहते हूँ क्योंकि हर समय जब पुरोहित में सब लिदान चड़ाता है तो वो आकर सबसे पहले वेदी के उपर जो पपड़ा रखा हुआ है और जो वेदी है उसका चुम्मन करता है भाईयों और बेहनों हम सब जन प्रभू की सेवा करना चाहते हैं प्रभू की उपवासना करना चाहते हैं और प्रभू को हम अपने कारियों से फ्रसन करना चाहते हैं ठीक तीन सिस्टरों की तह मार्था और मेरी दोनों बहने भी प्रभू की सेवा करना चाहती थी मार्था ने जब देखा कि प्रभीशु क्रिस्ट उनके घर पे आये हैं तो वो तुरंत किचिन में जाती है, खाना बनाती है ताकि अपने स्वाधिष्ट खाने से, भोजन से वो ईश्वर को खुश कर सके लेकिन वो परेशान थी, उसके मन में सिर्फ एक ही बात थी कि मेरी बेहन मरियम वो क्यों मेरी मदद ले कर रही है और ये बात को ले करके वो परेशान थी लेकिन मेरी उसने प्रभू के चरनों में लिपट कर वो बैठी रही प्रभू जो बाते कहते थे वो सुनती रही उसकी आरात्ना करती रही, उसकी सुपी करती रही और उसे दुनिया की कोई सी चीजे उसके दिमाग में नहीं है क्योंकि उसने उत्तम भाग को जो स्वयम प्रविश्व कृस्त है उसको चुन लिया था किसी ने बहुत अच्छा कहा है कि जब इनसान काम करता है तो सिर्फ वही काम करता है लेकि जब इंसान प्राथना करता है तो इश्वर काम करता है जी हाँ प्यारे भाईयों और बहनों इसलिए स्तोत्र एक सो सक्ताविस पद संक्या एक में हम पढ़ते हैं यदि प्रभू ही घर नहीं बनाएं तो राज मिस्त्रियों का श्रम व्यर्थ है स्वेम प्रभिसु कृष्ट ने संत योहन के सुसमाचार में अध्याय पंद्रव वाक्य पांच में कहा है मैं दाखलता हूँ और तुम डालिया हो जो मुझ में रहता है और मैं जिसमें रहता हूँ वही बहुत फल देता है क्योंकि मुझ से अलग रहकर तुम कुछ भी नहीं कर सकते हैं प्रिस्त में प्यारे भाईयों और बैनों अगर हमें फल दाई बनना है अगर हमें जीवन में अच्छा कारिय करना है तो हमें प्रभू को प्राप्निक्ता देना होगा प्रभू को हमारे जीवन में पहला इस्तान देना होगा जिस प्रकार से मरियम ने प्रभू इसु को पहला इस्तान दिया था बाईयों और बेनों आज की उप्वासना हमें महमानों का कैसा आदर करने का उनका कैसा सत्कार करने का इस महत्व को बताती है घर में आये महमानों का हम किस प्रकार से स्वागत करते हैं उनसे किस प्रकार का हम बरताओ करते हैं आज की उपवाशना का जो पहला पाठ है उसमें हमने देखा कि इब्राहीम अपने तंबू के पास में बैठा है और वो देखता है कि तीन पुरुष लोग उसके सामने खड़े हैं इब्राहीम दोड करके उनसे मिलने जाता है उन्हें दंडवत करता है उनकी सेवा करने के लिए उनसे अध्रह करता है कि मुझे आपकी सेवा करने का मौका दिशिये वो उन्हें पानी पिलाता है उन्हें पैर धोनिकने कहता है और कहता है कि आप थोड़ा समय विश्राम करो औ भाई और बहनों इब्राहिम ने अपने घर आये महमानों का एक उत्तम प्रकार से उनकी सेवा थी पाठ हमको बताता है कि इब्राहिम ने दोड़ करके उनके पास में आया उनकी सेवा की उनको बैठाया उनको पैर धोने को कहा और उनसे कहा कि थोड़ा समय विश्राम किजिए और मैं आपके लिए भोजन की विवस्ता करता हूँ पैयों और बेनों अंदर जाकर इबराहीम अपनी पत्नी से कहता है कि सारा जल्दी अच्छे से अच्छा खाना बनाओ मेहमानों को खाना परोषना है लेकिन खुद उनके सामने वो खड़ा रहा इबरहाईम उनके साथ खाने के लिए ने बेटा उनको खाना परोषता रहा उनकी सेवा की मेहमानों ने स्वादिष्ट खाना खाया वो खुश हो गए और उसकी सेवा को देख करके तीनों ने इबरहीम और सेवा को एक वचन दिया और क्या वचन दिया कि आज के ठीक एक वर्ष के बाद में आपकी पत्नी आपको एक बच्चे को जन्म देगी एक पुत्र को जन्म देगी भाई और बेहनों जब भी हम अपने घर आये महमानों का स्वागत करते हैं उनकी सेवा करते हैं तो ईश्वर उस सेवा का फ़ल हमको प्रदान करता है जैसे कि आज के पहले पार्ट में हम लोगों ने सुना सु समाचार में दोनों बेहने मार्था और मरिया इबराहीम की तरह वो भी इश्वर की सेवा करती है लेकिन मरियम ने उत्तम भाग को चुना प्रभी सु क्रिस को चुना दुन्या की कोई भी वस्तू कोई भी ताकत उसे प्रभू के प्रेम से दूर नहीं करती थी और इसलिए प्रभू कहते हैं कि मार्था तुम अन्य बातों में परेशान हो लेकिन मरियम ने उत्तम भाग को चुना है और कोई भी उससे वो उत्तम छिन नहीं सकता है कृस्त में मेरे प्यारे भाईयों और भेनों हम लोगों ने कौन सा भाव चुना है प्रविशु कृस्त को चुना है या समाज की वस्तों को चुना है समाज के लोगों को चुना है समाज के जो अच्छी अच्छी बाते हैं वस्तुए उनको चुना हैं। यह जो वस्तुए हैं, यह जो लोग हैं, यह चणिक हैं। कुछ समय के लिए खुशी मिलती है। कुछ समय के लिए आनन्द होता है। लेकिन सच्चा आनंद, सच्ची खुशी, सिर्फ प्रभिजु पुरुष को चुन्ने में होती है आज की उत्वाष्णा में हम प्रभु से प्रात्ना करें कि हे प्रभु आप को चुन्ने की, आप को स्विकार करने की, आप की सेवा करने की मुझे चीजिये God Bless you झाल झाल